सो, Samsung की वॉच फोर Classic LTE किस प्राइस पे जाने वाली है? कुछ लोग मेरे से comments section में पूछ रहे थे कि Samsung की वॉच फोर Classic हम लेने का प्लान बना रहे हैं, तो ये बिग बिलियन डे सेल पे या Amazon great Indian festival sale पे कितने की जाने वाली है, प्राइस क्या रहने वाला है इस वॉच का। तो चलिए यहाँ पे हम प्राइस को चेक करते हैं कितने प्राइस में आपको देखने को मिलेगी, और गाइज क्या अभी भी ये वर्थ है वॉच लेना या आपको कोई और वॉच लेनी चाहिए। तो चलिए बात करते हैं। एंड अभी तक आपने अगर मेरा फास्ट ट्रैक की जो ऑप्टिमस टू प्रो है उसका रिव्यू नहीं देखा, जाके आप चेक कर लो। तो गाइस चलिए यहाँ पे बात करते हैं Samsung की। देखो Samsung की वॉच जो है, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इसके सपोर्ट की बात कर लेता हूँ क्योंकि उसी से आप इस वॉच को बाय करोगे। क्या इसका सपोर्ट मिलेगा आपको लॉन्ग टर्म के लिए? अभी भी लेना बेटर रहेगा क्या? ये छः महीने बाद बंद तो नहीं होगी? ऐप के साथ पेयर ना हो, क्या पता कुछ इशू आ जाए, तो ये सब यहाँ पे जाना जरूरी है। वैसे आप चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को Subscribe कर सकते हो, बेल आइकन कॉल कर सकते हो, साथ में हमारे techpoke चैनल को भी टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पे हम बहुत ही कमाल की डील आते रहते हैं। लो प्राइस लिंक आपको बेस्ट प्रोडक्ट में मिलती रहती है, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं, ये वॉच लार्ज टू मीडियम इसके लिए स्ट्रिक्टली है, थिन या स्किनी रिस्ट पे बिल्कुल भी नहीं चलेगी। अगर आपके थिन या स्किनी रिस्ट है तो मत लेना, आपके हाथ पे अच्छी नहीं लगेगी, बेकार लगने वाली है, तो लेके बाद में पछताओगे फिर। मिनिमम रिस्ट साइज जो है 6.5 इंचेस का होना चाहिए, जैसे कि मेरा है 6.5 इंचेस का, 1.43 इंचेस की डिस्प्ले मिलती है इसमें आपको, अराउंड 1.4 इंचेस की आप मान सकते हो। और 450 पिक्सल्स का रिजोल्यूशन है, हज़ार निट्स की पीक ब्राइटनेस है, सनलाइट विजिबिलिटी कमाल की है Samsung की वॉच में, ठीक है। ये तो काफ़ी अच्छी बात है। अब यहाँ पे बात करते हैं, इसके दो वेरिएंट आते हैं। हाँ, थिन रिस्ट के लिए आप जा सकते हैं, थिन या मीडियम रिस्ट के लिए आपको फोर्टी टू एम लेनी पड़ेगी। फोर्टी टू एम का प्राइस जो है वो आपको आगे बताऊंगा कितना प्राइस हो जाएगा। चलिए सपोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं, जो हम मेन टॉपिक यहाँ पे स्टार्टिंग, मतलब मेन टॉपिक तो बेसिकली प्राइसिंग है, big billion day sale, Amazon great Indian festival sale, but यहाँ पे सॉफ्टवेयर सपोर्ट की बात करते हैं। देखो अभी हाल फिलहाल में जो इसमें आपको वियर ओएस जो मिलता है यहाँ पे फाइव पॉइंट जीरो मिलता है बेसिकली। मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे सॉफ्टवेयर वर्जन। देखो वन you आई फाइव पॉइंट जीरो है, वियर ओएस फोर पॉइंट जीरो है। हाँ ये याद आया मेरे को, वियर ओएस फोर पॉइंट जीरो है। जो एंड्रॉइड वर्जन है वो थर्टीन पे बेस्ड है। अब अगर आप यहाँ पे पता लगाना चाहते हो, आप फायरबोल्ट की जो ड्रीम वॉच है या ओरेकल वॉच है उसके कंपेरिजन में यहाँ पे एंड्रॉइड वर्जन बहुत ही ज़्यादा बेटर है, बहुत ज़्यादा आगे है और सपोर्ट इसका काफ़ी अच्छा है। चार पाँच साल तक तो कोई दिक्कत ही नहीं होने वाली इस वॉच में। हाँ, चार पाँच साल तक आपकी ये पेयर रहेगी आपकी, क्योंकि Samsung की वॉच थ्री क्लासिक, Samsung की वॉच टू अभी भी पेयर हो रही है फ़ोन के साथ, तो फोर क्लासिक का तो आप पूछो मत, अच्छा खासा आपको सपोर्ट मिलेगा चार पाँच साल तक तो आराम से। मेजर सॉफ्टवेयर अपडेट कितने मिलेंगे इस वॉच में, क्योंकि वियर ओ एस फोर पॉइंट जीरो है तो गाइज एक ही मिलेगा अब आपको, वियर ओ एस फाइव पॉइंट जीरो मिल जाएगा। उसके बाद इसमें सपोर्ट वो जो मेजर अपडेट है वो आना बंद हो जाएगा, सपोर्ट रहेगा Samsung की तरफ से, जिसकी सिक्योरिटी अपडेट्स आपको देखने को मिलेंगे, जो कि इसमें लास्ट रहेगा एंड्रॉइड वर्जन फोर्टीन पे बेस्ड आपका वियर ओ एस फाइव पॉइंट जीरो इसमें रहेगा, ठीक है, और वन you आई सिक्स पॉइंट जीरो आ जाएगा इसमें, दैट्स इट. तो गाइज एक मेजर अपडेट और सिक्योरिटी अपडेट्स आपको तीन साल तक मिलेगा और पाँच साल तक आराम से ये सपोर्ट रहेगा इसका ऐप से, कोई दिक्कत नहीं है। अभी भी आप लेते हो तो फर्स्ट क्लास यहाँ पे काम करेगी। कुछ लोग कह रहे थे कि इसमें जो आपको मिल रहा है Flipkart पे, Amazon पे जो मिलेगा यूनिट, उसमें जो बैटरी है वो उतनी अच्छी चलती नहीं है, क्योंकि वो पुराने वाले यूनिट्स दे रहे हैं आपको। देखो सिंपल सी बात है, जब आप वॉच लेते हो बैटरी सच में उतनी नहीं चलती आपकी, कम चलती है। जैसे कि अगर आप स्टार्टिंग में लोगे, कुछ ऐप्स इसमें इंस्टॉल होंगी, है ना, यहाँ पे प्रॉपर सेटल होती है वॉच बेसिकली। जब आप इसको पेयर करते हो अपने फ़ोन के साथ तो सेटलमेंट में टाइम लेता है, ऐप्स डाउनलोड होती हैं, ऐप्स अपडेट होती हैं, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें हो रही होती है बैकग्राउंड में, तो उस पर टाइम लेता है। उसके बाद जैसे ही आपके यूजेस पैटर्न को जान लेगी ये वॉच तो उस तरीके से सही चलेगी। फिर उसके बाद आपको वो नहीं मिलेगा इसमें, कह सकते हो बैटरी इशू नहीं मिलेगा आपको, ठीक चलेगी। अब बहुत सारे लोगों का कंसर्न है क्या हम जो ई sim wali watches है उसको ब्लूटूथ calling की तरह यूज़ कर सकते हैं? यस, आप ई सिम ऑन ही मत करो, आप ई सिम ऑन ही मत करो, चलाओ ही मत ई सिम, आप ब्लूटूथ calling की तरह यूज़ करो इस वॉच को, कोई दिक्कत ही नहीं है, पेयर कर लो, ठीक है। जैसे यहाँ पे देख सकते हो मैंने ब्लूटूथ calling वाला ऑप्शन ऑन कर रखा है, ई सिम वाला बंद कर रखा है, तो आप भी ऐसे कर सकते हो, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। अब उसके बाद अगर बात करें यहाँ पे जो इसका एक्सपीरियंस है कैसा है, मतलब बैटरी कितनी चलती है एक्चुअल में। देखो बैटरी का इशू तो है डेफिनेटली यहाँ पे, अगर आप ई सिम वाली लेते हो तो डेफिनेटली यहाँ पे बैटरी पाँच छः घंटे सात घंटे मैक्सिमम चल पाएगी आपकी। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऑन है और आपने सारे के सारे नोटिफिकेशन ऑन कर रखे हैं तो बैटरी बहुत तेजी से खींचती है Samsung की वॉच में, वो भी एप्पल की वॉच में भी खींचती है, बट मेरी जो एप्पल की वॉच है वो कहीं ना कहीं इतनी ज़्यादा नहीं खींचती इतनी Samsung की, क्योंकि इसमें कैपेसिटी बहुत कम है, three sixty one M H capacity इसमें दी गई है बैटरी की, जो कि बहुत ज़्यादा मेरे ख्याल से डाउन साइड है इस वॉच का, बहुत ज़्यादा कम है। अभी की Samsung की वॉच सिक्स सेवन में आपको अच्छी खासी बैटरी लाइफ मिल रही है, बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा मिल रहा है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ आप सभी से बैटरी की, यहाँ पे देखो बैटरी एंड डिवाइस केयर, यहाँ पे जो बैटरी है ये रहा बैटरी चार दिन दिखा रहा है फिलहाल तो, ये स्टैंड बाय पे होता है बेसिकली। यहाँ पे देखो वॉच ओनली पे आप करते हो तो यहाँ पे वॉच ओनली पे चालीस से पैंतालीस दिन तक चल जाती है, और यहाँ पे पावर सेवर मोड पे भी यहाँ पे अच्छा खासा बैटरी बैकअप ले सकते हो। तो बेसिकली जो ब्लूटूथ पे अगर आप इसको यूज़ करते हो आराम से आपका एक दिन निकाल देगी, वो भी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ, सारे के सारे नोटिफिकेशन ऑन करने के साथ आपको यहाँ पे एक दिन का बैटरी लाइफ पूरा मिल जाएगा। तो ये आप कर सकते हो चाहो तो, अगर एक दिन का पूरा बैटरी बैकअप चाहिए आपको, ठीक है। उसी के साथ साथ यहाँ पे ई सिम ऑन करके अगर पावर सेविंग पे कितना मिल जाएगा हमको, तो अराउंड वही दस से ग्यारह घंटे तक मिल पाएगा आपको ई सिम अगर ऑन रखोगे। ई सिम में हीट भी करती है, गर्मी में तो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा आप ई सिम इसमें एक्टिवेट करके रखो, बहुत ज़्यादा हीट कर जाएगी। पीछे का जो बैक एरिया है इसका ये हीट कर जाता है, क्योंकि ग्लास्टिक मटेरियल का बना हुआ है और काफ़ी हीट करता है, हाथ में पहनने में आपको दिक्कत हो जाएगी। तो ये चीज़ ध्यान में रखना है अगर आप ई सिम वाली वॉच यूज़ कर करना चाह रहे हो, अगर या लेने का प्लान बना रहे हो। अभी तो ठंड आने वाली तो कोई दिक्कत नहीं है, ई सिम आप एक्टिवेट करके रख सकते हो बेसिकली, ठीक है। आप एक काम कर सकते हो, ठंड में ई सिम एक्टिवेट कर लो, गर्मी में ई सिम डीएक्टिवेट कर दो, <laughs> तो ये काम कर सकते हो। हाँ, ई सिम का क्या है चक्कर, आपके पुराना जो आपके फ़ोन में एग्जिस्टिंग डाटा है वही यूज़ करती है वॉच, ये काफ़ी अच्छा है। अलग से आपको रिचार्ज करने की जरूरत नहीं है। ये क्लोनिंग टेक्नोलॉजी यूज़ कर लेती है, सारे के सारे नोटिफिकेशन आपके आ जाएंगे वॉच में इटसेल्फ, जो आपके फ़ोन के सारे के सारे मैसेज वाला पैक या calling वाला सब कुछ यहाँ पे वॉच में दिखने लगेगा, तो ये काफ़ी अच्छा है। उसी के साथ साथ प्रॉपर यहाँ पे डायल पैड भी देखने को मिल जाता है, जहाँ से आप यहाँ पे डायल कर सकते हो नंबर को, सब कुछ यहाँ पे आप कर सकते हो, तो ये काफ़ी अच्छा है, ठीक है। एंड यहाँ पे एक्यूरेसी की बात करते हैं, एक्यूरेसी बहुत ही ज़बरदस्त है इस वॉच की। डेफिनेटली यहाँ पे एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी मिलेगी, क्योंकि heart rate, S P O two, B P monitor, E C G monitor सब कुछ देखने को मिल जाता है। बॉडी मास इंडेक्स, बी एम आई भी यहाँ पे मेजर कर सकते हो। अब आते हैं प्राइसिंग पे और कंक्लूजन पे, और साथ में मैं आपको बताता हूँ ये सेल पे कितने की जाने वाली है। देखो सबसे पहले बात करते हैं जो मेन यूनिट है फोर्टी सिक्स एम एम का प्राइस, मैं आपको दिखाता हूँ एक बार कितने की मिल रही है। यहाँ पे जो फोर्टी सिक्स एम एम का प्राइस है अभी फिलहाल ये वाली का जो प्राइस चल रहा है एट ट्रिपल नाइन की मिल रही है, ठीक है। और यही जो फोर्टी सिक्स एम एम वाली है, यही आपको देखने को मिलेगी अराउंड अराउंड सेवेंटी टू नाइनटी नाइन, मतलब सेवेंटी थ्री हंड्रेड से लेके सेवेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ के प्राइस बैंड में बिग बिलियन डे सेल पे, यस। और एग्जैक्टली आप सत्ताईस तारीख को देख सकते हो, सबके लिए सेल स्टार्ट है। छब्बीस तारीख को प्लस मेंबर्स के लिए सेल स्टार्ट है, तो आपको सत्ताईस तारीख को यही वॉच देखने को मिल जाएगी सेवेंटी थ्री हंड्रेड से लेके सेवेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ के स्मार्ट प्राइस पे। अब फोर्टी टू एम का प्राइस क्या रहेगा? देखो फोर्टी टू एम में कॉलिंग वाला, ब्लूटूथ कॉलिंग वाली ही मिलेगी आपको, ई सिम वाला मिलना मुश्किल है, ठीक है। अब अगर इसका नॉर्मल वाली बात करूं जिसमें क्राउन ये रोटेटिंग बेजल नहीं होता, वो आपकी नॉर्मल वाली जो प्राइस है वो तो पाँच हज़ार भी गई है फोर्टी एम एम वाली, उसमें दो ही आते हैं, चालीस एम एम और चौवालीस एम एम। इसमें आता है बयालीस एम एम और छियालीस एम एम, तो थोड़ा सा डिफरेंस रहता है इसका। ये जो ऊपर की रिंग है ना, ये ये मेटल की जो दी गई है, ये शायद दो एम एम ये खींच लेती है, इसकी वजह से यहाँ पे लगता है कि यहाँ पे फोर्टी सिक्स एम एम है, थोड़ी सी बड़ी भी लगती है, ठीक है। तो अगेन सिंपल वाली लेना चाहते हो चालीस और चौवालीस एम एम में आएगी, और ये वाली क्लासिक लेना चाहते हो तो बयालीस और छियालीस एम एम में आएगी, आप चूज कर सकते हो। प्राइसिंग Amazon पे और Flipkart का सेम ही रहेगा ऑलमोस्ट, आपको सौ रुपये तक का आपको डिफरेंस देखने को मिल जाएगा जरूर, बट एल्स तो प्राइस सेवेंटी थ्री हंड्रेड से लेके सेवेंटी सिक्स हंड्रेड एक्सपेक्टेड है, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा, ये मैं श्योर हूँ, क्योंकि लीस्ट टू लीस्ट जो Samsung की वॉच फोर क्लासिक का जो प्राइस गया है सेवेंटी सिक्स हंड्रेड गया है, तो आप डेफिनेटली यहाँ पे ले पाओगे। और बिग बिलियन डे सेल का एक और प्लस पॉइंट रहता है कि और कम में मिलती है वॉच, तो ऑब्वियसली बात है सेवेंटी थ्री हंड्रेड रह सकता है। सेवेंटी थ्री हंड्रेड में Samsung की वॉच फोर क्लासिक की डील कैसी है? सुपर्ब डील है गाइस, डेफिनेटली यहाँ पे आराम से आप यूज़ करो चार पाँच साल काफ़ी अच्छी चलेगी। यहाँ पे ऑलमोस्ट दो साल हो चुके हैं मेरे को इस वॉच को और काफ़ी अच्छी चल रही है। मेरा ये ब्लूटूथ कॉलिंग मैंने ऑन कर रखा है और यहाँ पे मेरे को अराउंड डेढ़ दिन का बैटरी लाइफ मिल जाता है। सारी सब नोटिफिकेशन ऑन, फोन के साथ कनेक्ट करके भी, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऑन करके भी यहाँ पे डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप मिल जा रहा है मेरे को। तो गाइस आप भी निकाल सकते हो डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप। अब ये कि बहुत सारी ऐप नहीं डालनी है आपको, आपको बैकग्राउंड में एप्लीकेशन क्लियर करते रहना है, ये सब आपको ध्यान में रखना है। और एक चीज़ काफ़ी अच्छी है, इसमें एनएफसी पेमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इधर से आप एक्टिवेट कर सकते हो, जो कि आपको अदर वॉचेस में मिलेगा ही नहीं। तो ये इसमें काफ़ी अच्छा Samsung पे यहाँ पे सपोर्ट करती है वॉच, ठीक है। तो गाइस ये सिंपल सा video था, आप जाके बाय कर सकते हैं Samsung की वॉच फोर Classic LTE के दोनों ही कलर शेड्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, सेव करके रख लो। बिग बिलियन डे सेल पे आप तुरंत जाके बाय कर सकते हैं। एंड कौन कौन चाहता है कि मैं बिग बिलियन डे सेल से एक दिन पहले लाइव जाऊं, जरूर मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना। आप सभी के सामने आऊंगा मैं लाइव छब्बीस तारीख को रात को या पच्चीस तारीख की रात को, ताकि छब्बीस तारीख जैसी लगे जो हम प्लस मेंबर्स हैं उन सब के लिए सेल स्टार्ट हो जाएगी और आपको मैं बेस्ट से बेस्ट डील बता पाऊँ उस, उस टाइम। तो जरूर मेरे को कमेंट सेक्शन बताना। तो चैनल को Subscribe कर लो, बेल आइकन कॉल कर दो। मिलते हैं आप सभी से अगली video में। Till then bye bye.